बच्चों आए आज हम BST का last chapter जो की consumer protection है अर्था हिंदी में हम इसे कहते हैं वो भोगता संरक्षान उसको start करते हैं और उस chapter को detail में अच्छे से समिननी की कोशिश करते हैं इसमें दो शब्दे यूज हो रहे हैं जैसे कि आप screen पर देख रहे हैं उभोगता एवं संरक्षान अब सबसे पहली बात ये उभोगता कौन है ये उभोगता आप हम वे सभी लोग हैं जो goods and services यानि वस्तू एवं सेवाओं का उपयोग करते हैं या उभोग करते हैं जैसे कि इससे पहले के chapter में आपने देखा और जाना कि जो उभोगता है वो बाजार का राजा होता है और विपनन की समस्त क्रिया इन उभोगता के इर्दगिर्द घूमती रहती हैं अगर बाजार का मूल भूत आधार माना जाए तो उभोगता है क्योंकि अगर उभोगता नहीं होगा तो बाजार नहीं होगा जैसे कि आप जानते हैं कि बाजार में अगर उभोकता को कोई व्यावसाई संगठन संतुष्ट रखता है तो वह और आगे बढ़ता जाता है और मार्किट में उसके प्रोड़क्ट्स की यानि उनकी वस्तूओं की जो डिमांड है वो बढ़ती चली जाती है तो इस तार्तब में में अगर हम बात करें तो जैसे कि हम देख रहे हैं उभोकता संदुष्ट यानि कस्टमर प्रोटिक्शन वे सभी व्यावसाईक संस्थाईं जो कि अपने उभोकता को संतुष्ट रखती हैं वो अपने उभोकताओं के साथ अच्छे संबंद सद्रेड सं बनाने में कामियाब होती हैं और उनके मध्य जो क्रेविक्रे की क्रिया होती है वो लंबे समय तक चलती रहती हैं लेकिन हम यह भी देख रहे हैं आज के वातावरण में कि कुछ ऐसी इंडुस्ट्री या व्यावसाईक संस्थाएं हैं जो ज्यादा लाब कमाने की चाहत मे क्या करते हैं अपने एक बाजार के राजा के साथ अर्थात वो भोकता के साथ क्या करते हैं धोका धड़ी करते हैं किस तरह की धोका धड़ी या तो नापतॉल में धोका धड़ी करेंगे या तो फिर जो वस्तु विक्रे कर रहे हैं उसकी क्वालिटी में धोका धड़ी करे सेले हैं उसकी क्या होता है उनका दो युशन को बचाने के लिए उभुक्ता साथ है यह लागू कि समया घ्रू प्रस्तावना जैसे हमने समझा आए अब हम इसके अर्थ को जानते हैं कि उब्भोक्ता संद्रक्षन होता गया है कई व्याव सहिक इकाईयां ऐसी हैं जो ज्यादा आप यह बात हो गई उभोक्ता संद्रक्षन का अर्थ क्या जैसे कि आपने जाना अब हम देखते हैं कि भारत में ओ भूक्ता शोशण के क्या क्या रण है या फिर हम इस आपने खरीदा गुवब्रमेंट की रूल्स के अनुसार उस पैक्ट फूड की जो वांटेटी होनी चाहिए एक लिमेटेट क्वांटेटी उन्होंने डिसाइड की हुए लेकिन कुछ कंपनीय क्टिया हैं जो निर्धारित क्वांटेटी से कम्वांटेटी पैक करके उसको से एक मटीरियल सेल करते हैं या कपड़े को सेल करते हैं जिसमें पॉलिनोसिक और पॉलिस्टर दो तरह के पदार्थ हाते हैं अब जो पहला पदार्थ है वो दूसरे पदार्थ की पिक्षर सस्ता होता है लेकिन कस्टमर क्या है इन दोनों पदार्थों के बारे में या मटीरिय online जमाना है आपने कई ऐसे advertisements भी देखे होंगे जिसमें आपने पाया या आपके खुद के साथ कभी ऐसा हो सकता है या आपके किसी नजदी की विक्ति के साथ भी ऐसा हुआ होगा कि उन्होंने online shopping की online shopping में जो उन्होंने product देखा उन्हें जब वो product दिलिवर हुआ उस समय वो product सेम नहीं था या उसकी quality सेम नहीं थी तो वहां पर बात आती है customer के शोषण की तो इस तरह के जो शोषण होते हैं वो भारत में उप्भोकता शोषण के अच्छा उधारण जाने जा सकते हैं आएए आगे बढ़ते हैं importance यानि महत्व की तरफ की उप्भोकता संद्रक्षण के महत्व क्या है जैसे कि screen पर देख रहे हैं उप्भोकता संद्रक्षण के दो महत्व हैं पहला महत्व आता है उप्भोकता के के द्रिश्ट कोंड से from the point of view of consumer इसमें पहला पॉइंट अगर हम पहला importance या पहला महत्व देखें तो यह कहता है कि उप्भोकता अंदे की यानि consumer ignorance जैसे कि आप जानते हैं आज लोग काफी शिक्षित हो चुके हैं जानकार हो चुके हैं लेकिन फिर भी क्या होता है उन्हें बहुत सी ऐसी चीजों की जानकारी नहीं है जिससे कि वह अपना शोषन होने से बच सके तो इन सभी चीजों के बारे में जानकारी रखना उनका एक बहुत बड़ा अधिकार है और अपने जो उनके आवशक अधिकार हैं उनको उन्हें अंदेखी नहीं करने चाहिए वह क्या मान लेते हैं इन जानकारीयों के आभाव में कि जिन चीजों से यह जिस शोषन से वो घुजर रहे हैं वह उन चीजों के आदी हो जाते हैं यह उसे मॉर्ट का एक पार्ट समझ लेते हैं जो की है नहीं उन्हें इन चीजों के विरुदध कंप्लेइन करने चाहिए और अपने आपको शोषन से बचाना चाहिए अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं कि दूसरा है असंगठित उब्भोगता अन और्गनाइस कंज्यूमर जैसे कि आप जानते हैं अकेला व्यक्ति कभी भी किसी भी कारे को पूरा नहीं कर सकता उसे संगठित होना जरूरी है इसी तरह अगर कोई एक उब्भोगता किसी कंपनी या कि पॉजण yrama का छाहिए तो उस स्तिति में उसे क्या करना चाहिए कि उसी प्रडुक्ति या उसी तरह के प्रडुक्स से शिकार लोग जो की शोशित हो चुके हैं उनको और सभी को मिल करना चाहिए उसके अगेंस्या करना चाहिए तो कदम उठाना चाहिए या अपने जो उन्होंने जेला है या उन्हों समस्याओं का सामना किया है उन्हों समस्याओं के निवारण या हल के लिए शासन से विनंती करनी चाहिए या उनसे मांगना चाहिए कि हमें इन समस्या से बाहर निका लि अब बच्चों देखे जो consumer है उसको बहुत बड़े पैमाने पर भी शोषण हो सकता है इसे बड़ी बड़ी डीलिंग्स करते हैं उसमें भी शोषण हो सकता है इन सभी शोषण से बचने के लिए उभोकता को अपने अधिकारों की जानकारी रिखना बहुत जरूरी है आज का वो भोकता पढ़ा लिखा है विद्वान है बुद्धिमान है शिक्षित है इस सब राइट्स इन सब रिसोर्स उनके साथ है तो उन्हें अपने अधिकारों की जानकारी होना जरूरी है ताकि वो इस तरीके के शोषण से बस सके और अपना प्रोटेक्शन यानि अपन संड्रक्षन को यानि कस्टमर के संड्रक्षन को किस तरीके से प्राप्त किया जा सके या उनका उप्योग किस तरीके से किया जा सके उन्हें अच्छी तरीके से आना चाहिए तो इस तरीके से हमने उभ्भोकता संड्रक्षन के पहले पार्ट जो कि उभ्भोकता के दृष् समाज के संसाधनों का प्रियोग करना business uses society resources जैसे कि आप पहले भी जानते हैं कि कोई भी website जो है वो क्या करता है society से resource अस्यानी संसाधन लेता है वे संसाधन कौन-कौन है जैसे कि मैंने पहले आपको बताया है माल मशीन मनी मतलब पैसे मैं थर्ड यानी विधी और इसके अलावे बहुत सी चीज़े हैं जो क्या करता है वह society से लेता है अब जब वह business या website इन सभी चीजों को society से ले रहा है तो उसकी खुद की responsibility या जिम्मेदारी होती है कि वह इनको बदले में कुछ अच्छा दे उनका शोषण न करे तो यहां पर उससे क्या होगा अगर वह समाज के लिए कुछ काम करेगा क्योंकि जो business resources या संसाधन ले रहा है उसकी खुद की जिम्मेदारी है कि कि वह society को help करें या उसको आगे बढ़ने में मदद करें न कि उसका शोषण करें आगे हम अगले महत्व की और चलते हैं जो कि कहता है सामाजिक उत्तरदाईत यानि social responsibility social responsibility जैसे कि मैंने आपको बताया कि हर व्यवसाय की social responsibility होती है अब किस के तरफ होती है ठीक है देखिए एक व्यवसाय से कई लोग जूड़े होते हैं है इन्वेस्टर होते हैं शेर होल्डर होते हैं वहां जो काम करने वाले employees होते हैं और साथ ही साथ customer होते हैं यह सारे लोग क्या होता है एक बाजार का राजा होता है तो प्रायरटी क्या बनती है कि इस कस्टमर को साथेस्टर रखना झाए तो जब कस्टमर साथेस्टर रहेगा तो अपने आप क्या हो जाएगा यह सारे लोग साटिस्टफाइड रहेंगे और जब पूरा सुसाइटी साटिस्टफाइड रहेगा तो संतुष जब पूरी सुसाइटी यानि समा संतुष रहेगा तो उस हिती में क्या होगा कि एक वैफ साइक एकाई अपनी जो सोशल responsibility है जो सामाजिक उत्तरदाइत्व है उसको पूरा करेगी कि वह अपने लोगों को या जिन लोगों से उन्होंने संसाधन लिये हैं उनका शोशन नहीं होने देरी उनको उनकी उपयोगिता की चीज़ें उपलब्द करा रही है अगले हम महत्व की ओर चलते हैं जो कि इसमें तीसरा महत्व है वह है व्यवसाई का दिर्ख कालिन है यानि लॉंग टर्म इंट्रेस्ट अब देखें सीधी सी बात है जो व्यवसाई अपने उपभोगता को संतुष्ट एवं खुश रखता है उसका व्यवसाई लंबे दोर तक चलता रहता है और उनके लिए कस्टमर्स हमेशा अवेलेबल रहते हैं यानि उपभोगता हमेशा मिलते हैं क्योंकि उनकी जो काम करने का तरीका है उनका जो प्रडेक्ट का क्वालिटी है वो जिस तरीके से विक्रे कर रहे हैं उन सारी चीजों से वो क्या कर रहे हैं उपभोगता को क्या कर रहे हैं संतुष्ट कर अगले हम महत्वकी ओर चलते हैं वो कहते हैं सरकारी हस्तक्षेप यानी government intervention अगर कोई भी website या कोई भी website अपने customers का शोशन करेगा या इस की कुछ कारे करेगा तो वहाँ पे government का हस्तक्षेप होना वाजिब है क्योंकि government की most priority क्या है या किसी भी website की most priority क्या है कि उभोकता को संतुष्ट रखना अब जब उभोकता ही असंतुष्ट है तो वहाँ पे क्या आएगा कि शास्की ये सरकारी हस्तक्षेप अपने आप आएंगे तो किसी भी व्यवसाय का ये सबसे महत्वपूर्ण अंग या महत्वपूर्ण कारे होना चाहिए कि वह किसी भी तरह से अपने जो उभोकता है उसको संतुष्ट रखे और प्रसंद रखे अंतिम इसमें जो महत्वप की बात आती है वो है नैतिक और चित यानि मोरल जिस्टिफिकेशन देखो बच्चों ये एथिक्स वाली बात है कि जैसे आपने चोटी क्लासेज में आपकी चोटी अक्षा में मोरल वैल्यूज एक सब्जेक्ट पढ़ा होगा नैतिक शिक्षा वहाँ पर आपको नैतिकता की बात सिखाई जाती थी नैतिकता मतलब अच्छे कारे करना उसका प्रतिफल अच्छा ही होता है अच्छी बाते सोचना तो इसी तरीके से अगर कोई व्याफसाई अच्छे कारे करता है अपने उभुकताओं को सही जो वस्तुयम सेवाओं का विक्रह करता है इनको जो सही दे रहा है उनका कभी शोषण नहीं कर रहा है तो वो अपने कारे को जो अ사를 कि click कर रहा है है जैसे कि हम जानते हैं कि uh strictly बाजार का राजा है और कोई भी व्यवसाय लॉंग टम बेसे पर तभी तक चल सकता है जब अपने उभोकता को क्या करें अपने उभोकता को प्रसंद रखें उनकी सारी आवश्रक्ताओं को पूरी करें और वस्तुओं या सेवाओं को उत्पादन एवं उनका विनी में अपनी उभोकता की आवश्रक्ताओं को देखकर करें तो इस सरीके of consumers को देखते हैं अब हम कुछ ऐसे नियम या कानूनों के बारे में जानकारी लेंगे जो कि शासन के द्वारा बनाए गई है और इनका इन सभी का एकी कार्य है कि अपने उभोकता का संद्रक्षन करना आए हम एक एक करके इन कुछ नियमों को या अधिनियमों को जानते हैं कि कौन कौन से नियम है जो शासन्द्वारा बनाए गया है सबसे पहला नियम है उभोकता संद्रक्षन अधिनियम 1986 यानि Consumer Protection Act 1986 यह क्या है यह जो अधिनियम है यह विशेश्त अपने उभोकता को शोषन से बचाने और उसकी आवश्रक्ताओं की पूर्ती को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है इस अधिनियम के निसार इस अधिनियम में जो है दो श्युक्त वस्तू अपूर्ण सेवाओं और अनिश्चित व्यापार व्यवहर होता ता उभोकता शोषन के विरुद सुरक्षा प्रदान करना ही इसका मुख्य उद्देश रहा है अब अगर हम इस अधिनियम की बात करें तो इस अधिनियम में क्या हुआ इस अधिनियम के अंतरगत अपने उभोकताओं को शोषन से बचाने के लिए नियायले की स्थापना भी की गई यहां पर अगर हम देखे तो ती सरी यंत्र की स्थापना की गई जिसे इंग्लिश में थ्री ट्या स्थापना के बारे में विचार किया रहा है किसके अंतरगत उभोकता संद्रक्शन अधिनियम 1986 के अंडर में तो बचो यह उभोकता संद्रक्शन अधिनियम शौट में था अभी हम इसके विस्तरित में बाद में जानेंगे इसके बाद हम अगले नियम की और चलते हैं जो है अनुबंद अधिनियम 1982 यानि कॉंट्राक कौंट्राक्ट करते हैं किसी भी कारे को करते में किसी भी कि कहना यह है कि सामने वाले या विख्ष्ट्र पार्टी अंडर सीव कर सकता है या उसके केस दाखिल कर सकता है तो इस अनुबंद के अंतरगत यही देखा जाता है कि जो अनुबंद तयार किया गया था दो पार्डियों के बीच क्या वो अनुबंद के अनुसार प्रक्रिया पूरी हो रही है और अगर कोई पक्ष इस कारे से प्रणाली या लीगल प्रोटेक्शन की ओर चलते हैं बैधानिक संट्रेक्शन की ओर चलते हैं तो अगला है वस्तू विक्री अधिनियम अपने आपको शोशन से बचा सकता है इसके बाद हम चौथे अधिनियम की ओर चलते हैं जो की है आवश्चक वस्तू अधिनियम फिर मूल्यों की वृद्धी पर नियंद्रण रखना तता आवश्चक वस्तू का उचित मूले पर वित्रण सुनिश्रित करना तथा लाब खोरी जमा खोरी तता काला बाजारी पर नियंद्रण करना अब बच्चे देखिए जैसे लाब खोरी जमा खोरी और काला बाजारी य तीनों के English technical words में आपको बताती हूं लाब कोरी यानी profiteering, जमा कोरी यानी hoarding और काला बजार यानी black marketing अगर ये तीनों words आपने शायद सुने होंगे और नहीं भी सुने होंगे तो in future आपको ये तीनों words काम आएंगे तो best portion होगा कि आप Hindi के साथ साथ अपने English terminology या vocabulary को भी strong करें आगे हम चलते हैं अगले अधिनियम की और देखते हैं कि अगला अधिनियम क्या है अब जो अपना next या अगला जो अधिनियम है वो है क्रिशी उत्पाद अधिनियम 1937 Agriculture Produce Act 1937 देखे बचों इसमें यह होता है कि क्रिशी उत्पादन से संबंदित तता इसके अलावा जो जानवरों के लिए भोजन तयार होता है उनका एक मानक तयार किया जाता है और उसी मानक के अनुसार ये इसमें जो उत्पाद हैं इन उत्पादो को उनके जो स्टांडर्ड्स एं जो तै किये गए हैं उसके अनुसार तयार किया जाता है उनकी पाकिंग की जाती है और जब यह उत्पाद तयार हो जाते हैं तो इस उत्पाद की पाकिंग के उपर एक एगमार्क नामक चिन लगाया जाता है जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं यह जो चिन होता है वह इस उत्पाद की जो है यह उत्पाद कितना accurate है इसकी पुष्टी करता है तभी इस एगमार्ख चिन को लगा जाता है इसके बाद हम चलते हैं खाद मिलावट निमारण अधिनियां 1954 दे प्रिविंशन ओफ फूड अल्टरेशन आक्ट 1954 इसमें क्या होता है उन सभी खाद्य पदार्थों के विरुद या उनके विरुद जो होता है स्यू कर सकते हैं या उनके विरुद अपनी उभोकता को बचाया जाता है कि जब कोई खाद्य पदार्थ को मिलावट करके बनाया जाता है और उनसे होने वाले हानियों से जब उभ किया जाता है